Hi everyone, welcome to bindas physics. आज हम लोग electric field देखेंगे, फिर बाद में electric field lines और electric flux, ठीक है ना। तो पहले चलते हैं electric field की ओर। Electric field कहता क्या है, डेफिनेशन क्या है। The electric field due to a charge Q at a point in space may be defined as the force that a unit positive charge would experience if placed at that point. देखिए डेफिनेशन तो बहुत किताबों में अलग अलग है, है ना। जैसे कि ये क्या कह रहा है कि देखिए electric field क्या है, मान लीजिए एक चार्ज क्यू है, ठीक है ना। यहाँ पर डायग्राम देखिए, मान लीजिए एक चार्ज क्यू है, ठीक है ना। यहाँ पर एक चार्ज क्या है, क्यू, इसे हम लोग क्यू मान लेते हैं, ठीक है ना। और इस क्यू चार्ज की वजह से, इस क्यू चार्ज की वजह से एक ऐसा रीजन बनेगा, एक ऐसा रीजन बनेगा जिस रीजन में क्या होगा कि अगर एक और चार्ज हम लोग यहाँ पर लाए, अगर एक और चार्ज यहाँ पर लाए, जैसे मान लीजिए यहाँ से क्यू था, यहाँ क्यू नॉट था, और इस क्यू नॉट को हम यहाँ लाने की कोशिश करें इस रीजन में, तो क्या होगा, ये क्यू नॉट जो है ये पॉजिटिव, मतलब एक यूनिट चार्ज लेते हैं। मान ले मान लीजिए कि जैसे charge two coulomb, three coulomb, four coulomb भी आप लोग ले सकते हो, लेकिन हम लोग क्या कर रहे हैं, वन ले रहे हैं, मतलब उसका चार्ज यूनिट चार्ज ले रहे हैं। अगर ये यूनिट चार्ज आप इस रीजन में लाएंगे तो इस electric field की वजह से जो क्यू बना, इस क्यू की वजह से बना, तो क्या होगा, ये एक फोर्स एक्सपीरियंस करेगा, है ना। इस रीजन को हम लोग बोलते हैं electric field. तो ये मैंने यहाँ पर लिखा, the electric field due to a charge Q at a point in space may be defined as the force that a unit positive charge would experience if placed at that point, है ना। मतलब ये एक्सपीरियंस करेंगे एक फोर्स, क्यों, इस electric field की वजह से, है ना। क्यों electric field क्यों आ रहा है, इस क्यू चार्ज की वजह से। तो यही मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है। तो I hope आप लोग को रिलेट मतलब कर, कर पा रहे होगे, है ना, क्योंकि ये जो है यूनिट पॉजिटिव चार्ज मैंने समझा दिया है आपको कि यूनिट पॉजिटिव चार्ज है क्या, क्योंकि हम लोग टू कॉलम थ्री कॉलम कुछ भी ले सकते हैं, लेकिन समझने के लिए, सिंप्लीफाई करने के लिए हम लोग क्या ले रहे हैं, एक यूनिट पॉजिटिव चार्ज ले रहे हैं, है ना। अब चलते हैं इसके फॉर्मूला पर। फॉर्मूला क्या कहता है कि देखिए one by four pi epsilon naught Q by R square is equal to R cap. यहाँ पर आर कैप क्या है, देखिए ये एक यूनिट वेक्टर का डायरेक्शन है, ये एक यूनिट वेक्टर है, ये क्या बताते हैं, डायरेक्शन बताते हैं, है ना। तो देखिए यहाँ पर जो आप लोगों को ये दिखाई पड़ रहा है ये फॉर्मूला में, ये एक्चुअली एक कांस्टेंट है, क्योंकि फोर पाई और एप्सिलॉन not इसका वैल्यू हमेशा कांस्टेंट रहता है। और यहाँ पर Q by R square, Q मतलब ये क्यू है और आर मतलब क्या है, डिस्टेंस बिटवीन ये और ये, है ना, तो ये आर स्क्वायर है। इसका ऐसा यूनिट देखते हैं, ऐसा यूनिट क्या है इसका, तो कोई ऐसा यूनिट है नहीं क्योंकि four pi epsilon naught constant है। और इसका क्या है, क्यू का चार्ज क्या होगा, कूलम होगा। आर मतलब किससे हम मेजर करते हैं, लेंथ मतलब मीटर है, तो मीटर स्क्वायर है ना ये। लेकिन इसका एक और मतलब ऐसा यूनिट है, ये वो है newton per coulomb, newton per coulomb. ये कहाँ से आया, देखिए F is equal to Q E, ये एक फार्मूला आप लोगों को क्लास ट्वेल्थ में ही मिला था। मतलब फोर्स क्या है, अगर हम electric field में कोई एक चार्ज लाए तो एक फोर्स एक्सपीरियंस करता है, उसे हम लोग ऐसा डिनोट करते हैं, है ना। इससे अगर हम electric field का ऐसा यूनिट निकालने की कोशिश करें, क्यू को उधर फेंक दीजिए, क्या हो जाएगा, फोर्स का क्या है न्यूटन और चार्ज का कूलम, तो न्यूटन पर कूलम बन गया। बहुत लोगों के मन में ये डाउट आ रहा होगा कि ये जो है स्केलर क्वांटिटी है या वेक्टर क्वांटिटी है electric field. ऑब्वियसली क्या है, वेक्टर क्वांटिटी होंगे। क्यों वेक्टर क्वांटिटी है? क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, एक डायरेक्शन की बात हम लोग कर रहे हैं, है ना। तो electric field क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो आई होप यहाँ पर हम लोग और आप लोग यहाँ पर कोरिलेट कर पा रहे होंगे चीज़ को, है ना। तो अब चलते हैं electric field lines की ओर। Electric field lines क्या कहता है, देखिए, an imaginary line और curve in a space where the tangent of the curve at any point gives the direction of electric field. देखिए पहला बात, ये जो electric field lines है ये मतलब असल में होता नहीं है, हम इमेजिन कर लेते हैं, है ना। एक लाइन भी हो सकता है, एक कर्व भी हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, कहाँ में, स्पेस में। और इस कर्व का अगर हम टेंजेंट निकालें तो क्या होगा, ये टेंजेंट हमें क्या बताएगा कि electric field का डायरेक्शन किसकी तरफ है, electric field का डायरेक्शन किसकी तरफ है। तो आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे, है ना। तो वैसे मान लीजिए ये कर्व है और यहाँ पर हम लोगों ने एक टेंजेंट बना दिया, तो ये टेंजेंट क्या बताएंगे, डायरेक्शन ऑफ electric field बताएंगे। तो ये मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, है ना। एन इमेजिनरी लाइन और curve in space where the tangent of the curve at any point gives the direction of electric field. तो आइए कुछ प्रॉपर्टीज की ओर चलते हैं। पहला property, electric field lines always start from positive charge and end at negative charge. देखिए पॉजिटिव चार्ज से हमेशा क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करेंगे मतलब ये जो एरो है ये हमेशा क्या करेंगे, ये बाहर की ओर चलेंगे। और एंड एट नेगेटिव चार्ज मतलब नेगेटिव चार्ज में एंड होंगे, तो ये जो एरो है वो हमेशा नेगेटिव चार्ज की ओर पॉइंट करेंगे। अब देखिए इन दोनों को अगर हम कंबाइन कर दें तो क्या होगा, ये निकल के जा रहा है, ये निकल के आ रहा है, है ना, ये निकल के जा रहा है और ये अंदर घुस रहा है, तो ये मैंने कंबाइन कर दिया इन दोनों को, है ना। अब दूसरा पॉइंट की ओर चलते हैं। ये क्या कहता है कि electric field lines are continuous curves without any breaks in a charge free region. देखिए मान लीजिए इस चार्ज की वजह से, क्यू चार्ज की वजह से एक electric field बाहर जा रहा है, है ना, जैसे ये जा रहा है, ये ब्रेक नहीं होगा, ये ब्रेक यहाँ पर ब्रेक नहीं होगा, क्योंकि अगर यहाँ पर ब्रेक हो गया तो खाली हो गया, है ना। ये जो है वो हमेशा जाता ही रहेगा, वो हमेशा जाता ही रहेगा अगर यहाँ पर कोई और एक चार्ज नहीं है, है। इसलिए मैंने लिखा in a charge free region, in a charge free region ये जो कर्व आप लोग को दिखाई पड़ रहा है या जो आप लोग को फील्ड लाइन कहेंगे आप, है ना, ये हमेशा जाता ही रहेगा, कभी रुकेगा नहीं, ऐसे ज़्यादा जाता रहेगा, है ना। अब देखिए electrostatic field lines never intersect each other. क्यों? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत लोग को ये हमेशा दिक्कत आते हैं, है ना, because at the point of intersection there will be two direction of electric field which is not possible. मतलब कि देखिए ये एक electric field लाइन मान लीजिए, ये एक electric field लाइन है, ठीक है ना। देखिए यहाँ पर एक पॉइंट अगर हम ले लें तो इस पॉइंट का स्पेसिफिक डायरेक्शन है, टेंजेंट निकाले तो ये क्या है, स्पेसिफिक डायरेक्शन, और ये क्या बता रहा है, electric field का डायरेक्शन बता रहा है, है ना। तो इस पॉइंट पर हम लोग टेंजेंट कहाँ बनाएंगे, इस पॉइंट पर टेंजेंट कहाँ बनाएंगे, इस साइड में भी बनाएंगे, इस साइड में दो डायरेक्शन होगा और दो डायरेक्शन तो पॉसिबल है नहीं, है ना। तो इसलिए क्या होगा, electric field का अगर दो डायरेक्शन होगा तो ये मतलब इम्पॉसिबल है, तो इसलिए हम लोगों ने यहाँ पर नेवर इंटरसेक्ट करके एक पॉइंट लिखा हुआ है। तो दूसरा पॉइंट देखिए, दूसरा पॉइंट देखिए क्या कहता है, number of field lines. Number of field lines is equal to number of strength, या और हम लोग कह सकते हैं कि या ये एक मैग्नीट्यूड ऑफ स्ट्रेंथ बताता है किसके, electric field के। मतलब देखिए जैसे कि ये एक मतलब कुछ एक एरिया मान लीजिए और इसमें तीन इलेक्ट्रिक फील्ड लाइन पास हो रहा है और इसमें से आप लोग का यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ तो electric field पास हो रहा है। तो ये हम लोग का स्ट्रॉन्ग रीज़न बताएंगे और ये वो एक वीक रीज़न, क्यों electric field का, क्यों यहाँ पर electric field lines ज़्यादा पास हो रहे हैं, है ना। तो अब चलते हैं electric flux की ओर, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। देखिए measure of electric field through a particular surface is known as क्या, electric flux. इसे हम लोग डिनोटेड बाय फाइव ही कहते हैं, electric flux ऐसे भी लिखते हैं। यहाँ पर देखिए एक एरिया से कितने electric field lines पास हो रहे हैं, है ना, अगर हम उसे जान ले तो ये क्या होगा, electric field का स्ट्रेंथ का मेजर होगा। तो यही electric flux है, मतलब एक पर्टिकुलर सरफेस से electric field का स्ट्रेंथ हम लोग पता करेंगे, electric flux, है ना। तो आइए इसके कुछ फार्मूला और इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टीज सीखते हैं। जैसे ये देखिए, व्हेन प्लेन इज परपेंडिकुलर और normal to the electric field. देखिए हम electric flux तभी कैलकुलेट कर पाएंगे जब ये प्लेन जो है, ये प्लेन मतलब जिस एरिया का हम लोग सरफेस मान रहे हैं वो हमेशा क्या रहेंगे, electric field के परपेंडिकुलर रहना पड़ेगा, है ना, electric field के परपेंडिकुलर। मान लीजिए ये अगर electric field है तो ये एरिया जो है वो हमेशा यहाँ रहना पड़ेगा, है ना। तब जो फॉर्मूला होंगे electric flux का वो क्या होंगे, electric flux is equal to electric field और एरिया को मल्टीप्लाई कर दीजिए, electric field और एरिया को सिर्फ मल्टीप्लाई कर दीजिए डॉट प्रोडक्ट करके, ठीक है ना। तो ये है फॉर्मूला जब ऐसे रहेंगे। लेकिन अगर ये जो है, ये जो सरफेस एरिया है वो अगर मान लीजिए इस प्रकार से है, मतलब electric field तो यहाँ जा रहा था, ऐसे जा रहा था, लेकिन ये थोड़ा सा कुछ एंगल कर दिया, ये सीधा नहीं है। देखिए ये जैसे सीधा है इस टेढ़ा हो गया यह, है ना, electric field के साथ कुछ एंगल बना रहा है ना, electric field के साथ कुछ एंगल बना रहा है, क्यों, एरिया जो है एरिया, तो ये एंगल अगर थीटा है तो जो फॉर्मूला यहाँ पर बनेंगे तो ई ए कॉस थीटा होगा, क्योंकि डॉट प्रोडक्ट करने पर हमें कॉस थीटा मिलता है, ठीक है ना। तो आई होप यहाँ पर आप लोग समझ गए। देखिए यहाँ पर एक नया टर्म हम लोग को मिला, वो है कि ए वेक्टर। जनरली हम एरिया पर वेक्टर्स नहीं लिखते, लेकिन यहाँ पर हम लोग एरिया पर वेक्टर कंसिडर कर रहे हैं। और ये वेक्टर किसकी डायरेक्शन पर है, ये वेक्टर का डायरेक्शन, एरिया वेक्टर का डायरेक्शन जानना आप लोग को बहुत ज़रूरी है। और वो है कि जो भी प्लेन है उससे परपेंडिकुलर रहेंगे। जैसे कि ये, ये बुक है, है ना, ये एक प्लेन है और इसका हम लोग अगर एरिया वेक्टर निकालने की कोशिश करें तो ये ऊपर की तरफ होगा, है ना, ऊपर की तरफ होगा। अगर ये प्लेन जो है वो ऐसा बन गया, ये कैसा बन गया, ऐसा बन गया, तो ये कैसा होगा, ऐसा होगा। तो आई होप आप लोग समझ पा रहे होंगे, है ना। तो we have learned a new thing, area vector. A vector इसका डायरेक्शन हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर टू द प्लेन होता है। देखिए electric flux जीरो भी हो सकता है, कब, जब थीटा इक्वल टू 90 डिग्री, क्योंकि कॉस 90 पर जीरो मिलता है हम लोग को, और zero multiplied by something is equal to zero. इसे प्रैक्टिकली समझिए थोड़ा सा। जैसे ये मान लीजिए ये थीटा क्या था, एंगल करके करके ये तेरह होते होते ऐसा हो गया, ऐसा हो गया, मतलब electric field जिस डायरेक्शन में जा रहा था ये जो सरफेस एरिया है वो इसी डायरेक्शन में हो गया, तो एक भी electric field लाइन इससे पास नहीं हो रहा है, हो रहा है क्या, नहीं पास हो रहा है, तो electric flux जीरो है, क्योंकि electric flux क्या है, कितना electric field lines पास हो रहा था, मतलब electric field का स्ट्रेंथ पता करते हैं। तो आई होप यहाँ पर आप लोग समझ पा रहे होंगे, है ना। तो आप लोग इसका नोट ले लीजिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।